दोस्तो बिक बोस इजन 17 के गर में एक बार फिर से आईशा खान ने मुनावर फारुकी का ध्यान अपने तरफ खीच लिया है जी हैं दोस्तो मुनावर फारुकी यहाँ पर एक बार फिर से अपनी गर्ल्फरेंड आईशा से इतने इंप्रेस हुए है कि गरवालों के सामने आईशा की जमकर तारीफ कर डाली दरसल आईशा हाली में नहादोकर टास्क के लिए तैयार होकर आई है और उन्होंने आज ब्लेक कलर का सूट पहना हुआ है और वो वाक़ी काफी खुबसूरत लग रही है और ऐसे मैं मुनावर फारुकी से रहा नहीं गया और जैसे ही आईशा आकर सामने बेटी ते मुनावर ने कहा कि यार अच्छा लग रहे हो आज आप काफी खुबसूरत लग रहे हो आपका ये लुक ना काफी मुझे इंप्रेस कर गया ये सुनकर दोस्तो आईशा आपने आपकी तारिफ करते हुए कहती है कि हाँ मुझे पता है कि मैं अच्छी लग रही हूँ मैं हूँ अच्छी अच्छी लगती हूँ मैं तब ही तो लोग लड़ते हैं मुझसे ये सुनकर यहाँ पर निल बट से भी रा नहीं गया निल ने कहा कि हाँ खुबसूरत तो लग रहे हो आप लेकिन यहाँ पर लोग खुबसूरती के लिए नहीं लड़ते हैं यहाँ पर लोगों को लड़ने का बस कोई नहीं कोई मोखा चीए लोग कैसे भी लड़ सकते हैं जिसके बाद यहाँ पर आईशा कहती है कि अगर अब देखो लोग लड़ने के लिए आते हैं न मेरे पास तो मैं चुप नहीं बेटूंगी मैं तो लड़ूंगी यहाँ पर लड़ने के लिए आई हूँ और लड़ूंगी मैं तो अपने लिए लूँगी स्टेंड मैं चुप नहीं बेटने वाली मैं तो फार कर रख दूँगी यह सुनकर यहाँ पर मुनावर काफी हरान होते हैं लेकिन दोस्तों कुल मिलाकर यहाँ पर जो है मुनावर जो काफी इंप्रेस हुए हैं आईशा से आईशा का लुक को देख कर घरवालों के समने तारिफ कर डाली है फिलाल क्या के ना चाहेंगे आप इस मुद्दे को लेकर आप अपनी राय हमें